आज का पज्चान आज पॉष शुकल पक्ष की चतुरदर्शी तिथी और गुरुवार का दिन है चतुरदर्शी तिथी आज का पूरा दिन पार करके देर रात 2 बच कर 14 मिनट तक रहेगी आज सुबह 7 बच कर 33 मिनट तक शुकल योग रहेगा उसके बाद ब्रहमा योग लग जाएगा साथ ही आज रात 9 बच कर 26 मिनट तक रवी योग रहेगा रात 9 बच कर 26 मिनट तक म्रिक्षिरा नक्षत्र रहेगा इसके अलावा आज पृत्वी लोग की भद्रा है शुब मुहुर्त चतुरदशी तिथी आज का पूरा दिन पार करके देर रात 2 बच कर 14 मिनट तक रहेगी शुकल योग आज सुबह 7 बच कर 33 मिनट तक रहेगा रवी योग आज रात 9 बच कर 26 मिनट तक रहेगा रिक्षिरा नक्षत्र रात 9 बजकर 26 मिनिट तक रहेगा सूरियोध्य सूरियास्त का समय आज सूरियोध्य सुभह 7 बजकर 14 मिनिट पर होगा तथा सूरियास्त शाम 5 बजकर 37 मिनिट पर होगा आज का राशिफल मेश राशी आज के दिन शुरुवात में कुछ परेशानी भरा रहेगा, लेकिन बाद में सब मन मुताबिक होगा, जिसके कारण आपके कुछ लंबे समय से रुके हुए कार्य पूरे होंगे आपके मन में चल रही कुछ समस्याओं का हल ढूनने में भी आज आप सफल रहेंगे, लेकिन आपको अपने किसी भी करीबी अत्वा रिष्टेदार से अपने बिजनेस से संबंधित किसी भी बातचीत को नहीं करना है, नहीं तो वहां आपके कुछ बनते हुए कामों में परिवार के लोगों का मन जीतने में काम्याब रहेंगे, वह अपने परिवार के सदस्यों के आपसी विवाद विवाद को भी समाप्त कर देंगे, जिसके कारण पारिवारिक एकता मजबूत होगी, वह आप अपने परिवार के सदस्यों के साथ सुखत समय व्यतीत करेंगे जो लोग साजेदारी में व्यवसाय करते हैं, उनके लिए दिन आज अच्छा रहेगा मिथुन राशी आज का दिन आपके लिए व्यस्तता भरा रहेगा व्यवसाय में भी आज आप अपने पिछले रुके हुए कामों को धून धून कर पूरा करेंगे वह आपके घर के भी कुछ काम जो लंबे समय से लटके हुए थे आज आप उन्हें भी पूरा करने की पूरी कोशिश कर सकते हैं जिसके लिए आप संतान से मदद भी ले सकते हैं आज ननिहाल पक्ष से आपको कोई उपहार मिल सकता है करक राशी आज का दिन आपके लिए उत्तम रूप से फलदायक रहेगा विद्यार्थियों को आज एकाग्र होकर पढ़ाई में जुटना होगा तभी वह सफलता हासिल कर सकेंगे अन्यथा वह किसी परीक्षा में अस्फल हो सकते हैं आज आप अपनी शान और शौकत पर भी कुछ धन व्याय करेंगे जिसे देखकर आपके शत्रू आपसे ईश्या करेंगे लेकिन आज आपको किसी भी आलोचक की आलोचना पर ध्यान नहीं देना है सिंग राशी आज विद्यार्थियों को घर से दूर रहकर विद्या अर्जित करने जाना पड़ सकता है जिसमें उनको अपने गुरुजनों वसीनियस का सहयोग भी प्राप्थ होगा जिसके कारण उनके शिक्षा में आ रही परेशानियां समाप्थ होंगी और वह सफलता की सीड़ी चड़ेंगे विदेशों से व्यापार कर रहे लोगों को आज कोई मन मुताबिक योजना सुनने को मिल सकती है जो लोग किसी नई प्रॉपर्टी में आज धन निवेश करना चाते हैं कन्या राशी आज परिवार के किसी सदस्य की बात को सुनकर आपका मन परेशान हो सकता है इसलिए ज्यादा सोच विचार ना करें तो आपके लिए भैतर रहेगा यदि आज आप किसी निरनय को भी ले तो गुद्धी व विवेक से ही ले व किसी भी सदस्य के बहतावे में आकर ना ले यदि आपका कोई जमीन जायदाद से जुड़ा मामला लंबे समय से लंबित पड़ा है तो आज आप उसे भी पूरा करने में सफल रहेंगे तुला राशी आज का दिन आपके लिए सकारात्मक परिणाम लेकर आएगा क्योंकि सामाजिक स्तर पर आज आपको कुछ अच्छे फल मिल सकते हैं आज आप कार्यक्षेत्र में अपने जरूरी कामों को निप्ताने में व्यस्त रहेंगे लेकिन व्यवसाय में आज खुशमजाज व्यक्तित्व होने के कारण लोग आपके दुश्मन भी हो सकते हैं वा आपके दोस्त के रूप में भी हो सकते हैं उनको आपको उन्हें पहचानना होगा तभी आप उनसे बच पाएंगे व्रिश्चिक राशी आज का दिन आपके लिए व्यस्तता भरा रहेगा आज नौकरी कर रहे जातकों को कोई ऐसा कार्य सौपा जा सकता है जिसमें उनको अपने साथियों की मदद की आवर्शक्ता होगी लेकिन अपनी मेहंत वसाथियों की मदद से सायनकाल तक आप उस कार्य को पूरा करने में सफल रहेंगे समाज में फैली कुरीतियों पर आज आपका ध्यान जाएगा और आज आप उनका हल ढूंडते भी नजर आएंगे इसके लिए आपको कुछ समाज सेवियों से मदद भी लेनी पड़ सकती है धनु राशी आज का दिन आपके लिए कुछ कठिनाईयों भरा रहेगा क्योंकि आज आपके बढ़ते हुए खर्च आपको परेशानी में डाल सकते हैं जिन पर आपको लगाम लगानी होगी नहीं तो आपका बजट डगमगा सकता है जिसके कारण भविश्य में आपको आर्थिक संकट से जूजना पड़ सकता है भाई और बहनों से आज आज आपको कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है जो लोग रोजगार की दिशा में लंबे समय से प्रयास कर रही है उनको आज कोई भैतर अवसर हाथ लगेगा मकर राशी आज का दिन आपके लिए मध्यम रूप से फलदायक रहीगा आज आपको कोई भी ऐसा कार्य अपने हाथ में नहीं लेना है जिसके लिए बाद में आपको पच्टाना पड़े आज यदि आपका अपने किसी भाई भान से कोई वाद विवाद चल रहा था तो वह भी आज आपका सफल होगा जिसके कारण आप प्रसन रहेंगे राजनीती की दिशा में कार्यरत लोगों को आज कुछ बहतर अवसर हाथ लग सकते हैं कुम्भ राशी आज का दिन नौकरी कर रहे जातकों के लिए उत्तम रहने वाला है क्योंकि उनको आज कोई और दूसरा बहतर आफर मिल सकता है जिसके कारण वह प्रसन रहेंगे यदि नौकरी कर रहे जातक कोई पार्ट टाइम कार्य करने का मन बनाया है तो आज वह उसके लिए भी समय निकालने में काम्याब रहेंगे छोटे व्यापारियों को आज अपने पिताजी की सला से लाब मिलता दिख रहा है मीन राशी आज आज आपको हर मामले में भाग्य का भरपूर साथ मिलता दिख रहा है यदि आज आज आप कहीं पर धन का निवेश करेंगे या अपने पहले कहीं धन का निवेश किया था तो वह आज आज आपको वापस मिलेगा जिसके कारण आपकी आर्थिक स्थिती मजबूत होगी और आप अपनी महत्वकाक्षाओं की पूर्ती करने में भी सफल रहेंगे यदि आज आप किसी सामाजिक कारेक्रम में जाएं तो उसमें अपनी वानी पर लगाम लगा कर रखें